दोस्तो मैं भावनी मिश्रा अपनी चैनल में आपका एक बाव फिर से स्वागत करती हूँ कैसे हैं आप लोग आसा करती हूँ आप सब अच्छी होंगे कटिन समय चल रहा है बट सावधान रहने की जरुवत है सतक रहने की जरुवत है कल सूरी ग्रहर लगने जा रहा है तो ह पहला सूरी ग्रहर लगने जा रहा है जो कि मिथोन रासि पर लगेगा कंकर सूरी ग्रहर या वल्याकार सूरी ग्रहर है जो की सुवेश्ते नौ 5 सब चर्पल मिनट भारत में शुरू होगा और 2 बचर 28 मिनट पर खत्न नहीं्यों और इसह बाद पढ़ने 먹는-nya eigenen और आप मिश प्रभाव पड़ेगा सबसे पहले बात करेंगे मेस राशी की सुर्ण ग्रहन का आपकी राशी के तीसरे भाव में लगने जा रहा है इस दौरान आपकी आर्थी किस्तिति मजबूत होगी साथ ही कारी छेतर में आपकी सहराना भी की जाएगी आपके भाई बहनों के साथ आप अच्छा समय बिता सकेंगे आप किसी ऐसे सक्सित से मिल सकते हैं जो भविश्य में आपको लाब देगा अब हम बात करेंगे वरिश राशी की सुर्ण ग्रहन आपकी राशी के दूसरे भाग में लगने जा रहा है ग्रहन आपको नौकरी में थोड़ी परसानी ला सकता है सा अनिता आपको परसानी जेलनी पर सकती है अब हम बात करेंगे मिथुन राशी की सुर्ण ग्रहन आपकी राशी के लगन भाव अर्थात पहले स्थान पर लगने जा रहा है इसकी वज़े से आप स्वास्त पर विशेश ध्यान दे और मास लगा कर ही घर से बाहा निकले आप अपनी जित और आविश को नियंतर में रखें अनिता आपके सभाओं में चिर्चरा पना जाएगा जिससे आपको परसानी हो सकती है अध्यात्मका सहारा लें और साकारात्मक रहने की कोशिस करें कार छेत्र में सयम से काम लें अब हम बात करेंगे करकराशी की करें करकराश जो है सूरी गहन आपकी रासी के बार्वे भाग में लगने जा रहा है इस समय आपको धन की हानी हो सकती है इसलिए आप कुछ समय के लिए किसी भी चीज की खरीद फरोग से बचें साथ ही आप अपनी सेहत का विसेज ध्यान रखें आप कोट कचरी के मामलों से दूर हैं साथ जादा दूर की यात्रा करने से बचें अब मैं बात करूंगी सिंग रासी की सूरी गहन आपकी रासी के ग्यारवे स्थान पर लगनी जा रहा है इस समय आय बढ़ाने के लिए आपको कई अउसर मिलेंगे साथ ही आपकी अधूरी ख्वायश भी पूरी होगी आपका रुका शुर्ग रहन आपकी रासी के दसवे स्थान पर लगने जा रहा है कैरियर के लिए ग्रहन काफी उत्तम रहेगा और लाब भी देगा कारी छेतर में आपकी जिमेदार्या बढ़ेंगी साथ ही प्रोमोशन भी होगा परिवार के साथ आपका समय अच्छा गुज़रेगा और स्थाम की तरब से सुब समाचार भी मिलेगा हाला कि आपको समय के लिए निवेस करने से बचें साथ ही स्वास्त का विशेज ध्यान रखें घर में हमेशा मास्क लगा कर ही बाहर जाएं छात्रों का पढ़ाई में मन लगेगा जिससे परिच्छा में अच्छे अंग की प्र आपको परिवार के सदस्यों की चिंता परसान कर सकती है साथ ही कारी शित्र में विरोधी भी पूरी तरह से सक्री रहेंगे आपको नीचा दिखाने की कोसिस में लगे रहेंगे अब हम बात करेंगे धानू राशी की सुर्ग हैं आपकी राशी के सात्वे स्थान पर लगने आप साकारात्मक सोच रखें और अध्यात्मिक ताका सहारा लें इससे आपको साकारात्मक सोचने में मदद मिलेगी यो करने आपके लिए उत्तम होगा अब हम बात करेंगे मकर राशी की सुरी ग्रहन आपके राशी के छटेवे स्थान पर लगने जा रहा है आप जितने भी पुराने कर्ज हैं उनको धीरे धीरे खत्म करते रहें अलिधा आपको परसानी हो सकती है विरोधी आपको परसान कर सकते हैं आपके सामने कोई भी धन खर्च करने वाला पस्ताव आए तो तो उसको कुछ समय के लिए आप मना कर दें, सेहत और वित्यम आमलों में सावधानी बरतने की जर्वत है, अब हम बात करेंगे कुम्भ राशी की, सुरिग रहन आपकी राशी के पांचवे भाव में लगने जा रहा है, जीवन साथी के साथ तनाव का सामना करना पड़ सकता ह इसलिए ध्यान और योग आपके लिए उत्तम रहेगा, पुराने अधुरे कार, पड़े कारियों को फिर से सुरू करने की कोशिश करें, इससे आपको लाब भी होगा और आत्मिश्वास भी जागेगा, परिजनों से आपको सुख और दुख दोनों मिल सकते हैं, इसलिए आप सिर्व अपने काम पर ध्यान रखें, अब हम बात करेंगे मीन राशी की, सुरी ग्रहन आपकी राशी की चौथे भाव में लगने जा रहा है, चात्रों के लिए यह समय उत्तम रहेगा, महनत करेंगे तो परिच्छा में अच्छे आंक भी प्राप्त होंगे, आप कहीं अचानक धन प्राप्ति आपको हो सकती है, साथ ही बेरोजगार लोगों को रोजगार के उसर भी प्राप्त होंगे, व्यापारियों के लिए ग्रहन उत्तम रहेगा, आपकी निजी संबंद, प्रेम पुर्वक और सवधार पूर्ण रहेंगे, तो यह थे राशियों पर प् वीडियो देखने के लिए